रोज़ रोज़ एक ही तरह के काम करके अगर बोर हो गए हैं तो इस टिप्स को ज़रूर अपनाइएगा जो रोज़ रोज़ के काम को आसान कर देंगे। सिंपल से है, चार kitchen tips है, लेकिन काफ़ी यूज़फुल है। वेलकम टू माय चैनल, मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के kitchen tips आपको पसंद आते हैं तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें और मुझे सपोर्ट करें। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर ले। फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूले। तो चलिए पहला यूज़फुल टिप्स देख लेते हैं। पहला टिप्स है खिचड़ी को लेकर। बहुत सारे लोगों को खिचड़ी बहुत पसंद आती है, लेकिन आजकल के जो बच्चे हैं उन्हें खिचड़ी बिल्कुल भी पसंद नहीं होती, वो खिचड़ी खाना पसंद नहीं करते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिंपल सी सिर्फ बीन्स और मटर डाल के खिचड़ी बनाई है, दाल और चावल वाली, और इसमें सिर्फ हल्दी और नमक डाला और कुछ नहीं डाला है। अब यहाँ पे हम तड़का लगाएंगे, एकदम मज़ेदार चटपटा सा तड़का लगाएंगे। इस तरीके से तड़का लगाएंगे तो बच्चे एकदम मांग मांग के खाएंगे खिचड़ी को। तो यहाँ पर मैंने ले लिया तड़के के लिए घी, घी में ही तड़का लगाइएगा। इसमें डालेंगे जीरा और बारीक कटा हुआ लहसुन। अगर आप लहसुन नहीं डालना चाहते तो यहाँ पर जीरा और घी का ही तड़का लगेगा, साथ में रेड चिली पाउडर डालिएगा और एक और मसाला ऐड करेंगे जिससे जो हमारा खिचड़ी का एकदम स्वाद बढ़ जाएगा, बच्चे भी पसंद से खूब पसंद करके खाएंगे। तो यहाँ पर मैंने प्याज और लहसुन को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक कुक कर लिया है और गैस बंद कर दिया। गैस बंद करने के बाद थोड़ा देर रुकेंगे और उसमें हम डाल देंगे कश्मीरी रेड चिली पाउडर, जो कम तीखा होता है, कलर बहुत प्यारा आता है। और मिर्ची डालने के बाद इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। अगर गरम मसाला आपको पसंद नहीं तो यहाँ पर पाव भाजी मसाला ऐड कीजिए या फिर कोई बिरयानी मसाला हो वो ऐड कीजिए। थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे फिर से गैस ऑन करके थोड़ा सा इसे हम आ, कुक होने देंगे, बस कुछ सेकंड के लिए, ज़्यादा नहीं। और उसके बाद इस तड़के को हम डाल देंगे खिचड़ी में, जो सिंपल सी खिचड़ी में एकदम मज़ेदार स्वाद दे देगा। जो बच्चे खिचड़ी खाना नहीं पसंद करते, आप ढेर सारी वेजिटेबल डाल के इस तरीके से ऊपर से तड़का लगा के बनाइए, जो खिचड़ी बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेगी और बच्चों को काफ़ी पसंद आएगा। आई होप कि ये छोटे से टिप्स आपको पसंद आए। प्लीज़ पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। दूसरा यूज़फुल टिप्स है लहसुन को लेकर। कभी हमें जल्दी होती है, लहसुन छीलने का टाइम नहीं होता है, तो बढ़िया से एक टिप्स बताती हूँ जिसके थ्रू आप लहसुन को झटपट छील सकते हैं। मतलब एक से आधा मिनट के अंदर ढेर सारे लहसुन आप छील सकते हैं। तो यहाँ पर पहले लहसुन की कली आपको अलग कर लेनी है इस तरीके से, और एक कटोरी या फिर कोई भी गिलास ले लीजिए इस तरीके से, और इसे हमें लहसुन को इस तरीके से प्रेस कर देना है, हल्के हल्के हाथों से प्रेस कर देना है। और देखिए ये जैसे हम इसे दबाएंगे तो क्या होगा, इसकी जो जड़ें होती है ना वो ढीली हो जाएगी और आसानी से आप लहसुन के छिलके निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि बहुत मेहनत का काम है, बट बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगा। एक बार इस टिप्स को ज़रूर अपना के देखिएगा। ये लहसुन तो सभी के घरों में होता है, सभी यूज़ ही करते हैं, लेकिन लहसुन छीलना खाना सभी को पसंद होता है, बट छीलना किसी को पसंद नहीं होता है। तो इस तरीके से आप लहसुन को छीलिएगा, एकदम आसानी से आप ढेर सारे लहसुन छील के तैयार कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो इसके नीचे का पार्ट होता है ना, आसानी से जो होता है दबाने से छूट जाते हैं, तो हम छील के आसानी से निकाल सकते हैं। वैसे बहुत सारे टिप्स मैंने शेयर किए लहसुन छीलने का, गर्म करके भी छील सकते हैं, माइक्रोवेव भी छील सकते हैं आप, आप पानी में इसे भिगा के भी छील सकते हैं। तो बहुत सारे टिप्स मेरे पास थे, मैंने वो ऑलरेडी वीडियो शेयर किया है। और एक और ये छोटा सा टिप्स है, आई होप कि ये टिप्स आपको अच्छी लगी हो।
और लहसुन छीलने का ये तरीका आपको पसंद आया तो प्लीज़ जितना हो सके इसे शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएँ कि आप इस वीडियो को कौन सी सिटी से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक यू बोल सकूँ। और देखिए अभी स्ट्रॉबेरी भी मिलता है। ये वाला टिप्स बहुत काम आने वाला है। हम क्या करते हैं, अगर स्ट्रॉबेरी दिख जाता है तो फटाफट उसे निकालते हैं और पानी से धो लेते हैं और खा लेते हैं। खासकर बच्चों को स्ट्रॉबेरी मतलब देखते ही टूट पड़ते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने स्ट्रॉबेरी बाज़ार से लिया, इसे धोया नहीं है, बस मैंने यहाँ पे इसे डब्बे में से निकाला और इसे एक बोल में डाल दिया है। अब मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे पानी डाल के, जैसे हम पानी डालेंगे ना इसमें ढेर सारी गंदगी निकल जाएगी। तो सिर्फ ये पानी से साफ़ नहीं होता, हम क्या करते हैं उठाते हैं पानी से धो के खा लेते हैं, बट ऐसा कभी मत कीजिएगा। जब भी आप स्ट्रॉबेरी लिया उसे अच्छे से क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। देखिए मैंने सिर्फ पानी डाला और इसमें गंदगी जो है ना नीचे पानी में आपको दिखाई देगी। तो पहले हम इसमें एक दो चीज़ें और ऐड कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे नमक लिया है, जो हम खाने में नमक यूज़ करते हैं वही लिया। अब इसमें हम डाल देंगे दो चम्मच विनेगर। अगर स्ट्रॉबेरी आपके पास ज़्यादा है तो इसमें ज़्यादा क्वांटिटी में आप थोड़ा नमक डालें, ज़्यादा क्वांटिटी में विनेगर डालें और इसे डालने के बाद अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। अभी तो आपको गंदगी नहीं दिखेगी, इसे थोड़ी देर डाल के छोड़ दीजिए। 10 से 15 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे। उसके बाद इसमें आपको गंदगी मैं दिखाऊंगी, ढेर सारी गंदगी निकलेगी। नॉर्मल पानी से आप धोएंगे तो भी आपको इतनी गंदगी नहीं दिखाई देगी। अगर नमक और विनेगर डाल के आप क्लीन करते हैं ना, तो देखिए मैंने यहाँ पर आपको दिखा रही हूँ पानी में कितनी गंदगी। एक बार और इसे हम पानी से धोएंगे। जब तक 2 से 3 बार इसे पानी में डाल के थोड़ी देर के लिए छोड़ेंगे नहीं तब तक इसकी गंदगी निकलेगी नहीं। तो कभी भी स्ट्रॉबेरी खरीद के लेके आएँ तो हमेशा अच्छे से क्लीन करें तभी खाएं या बच्चों को दें, नहीं तो इसमें बहुत सारी गंदगी रहती है। और कब और कभी-कभी तो इसमें कीड़े भी निकलते हैं, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। देखिए सेकंड टाइम पानी में भी कितनी गंदगी है। तो आई होप कि ये छोटा सा टिप्स आपको पसंद आए। प्लीज़ पसंद आए तो इसे जितना हो सके शेयर ज़रूर, तो जितना हो सके इसे शेयर ज़रूर करें। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगला टिप्स नहीं, बहुत ही अच्छी चटपटी सी चाट की रेसिपी है जो हम पापड़ से बनाएंगे। हम पापड़ हम पापड़ को या तो सेक के खाते हैं या फिर उसे फ्राई करके खाते हैं। आज हम पापड़ से बहुत ही बढ़िया चाट बनाएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले पापड़ को हमें कट कर लेना है और इस तरीके से बड़े वाले पापड़ हैं तो मैंने इसे दो पीसेस में कट कर लिया है और कोन बनाने के लिए हमें कट करना ही पड़ेगा। कट करने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम रखेंगे और पापड़ को दबाते हुए सेक लेंगे। तो यहाँ पर आपको हाई फ्लेम मत कीजिएगा, नहीं तो पापड़ पकेगा नहीं और जल्दी से ये जो है ना मुड़ जाएंगे। तो हमें दबाते हुए एकदम स्ट्रेट ही रखना है, पापड़ का शेप चेंज नहीं करना है। और जब ये सिक जाएंगे इस तरीके से फटाफट इसे हम कोन बना लेंगे। और जब आप इसे फ्लेम से उतारें, जैसे ही निकाले फटाफट कोन बनाइए, नहीं तो ये बनेगा नहीं, तुरंत कड़क हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने एक कोन बना लिया है। चलिए और कोन बना लेते हैं। इसको बना के आप रख भी सकते हैं, जब भी आपको खाने का मन हो चाट बना के खा सकते हैं। तो यहाँ पर पहले पापड़ को सेकना ज़रूरी है। लो टू मीडियम फ्लेम पर दबाते हुए सेक लेंगे और इसे भी हम उस तरीके से कपड़े के ऊपर रख के इसे रोल करेंगे और फटाफट ये हमारा कोन बन के तैयार हो गया। और एक और तरीका है, तो इस तरीके से हम पापड़ सेक लेंगे और कपड़े के ऊपर रख के दोनों कोन को इस तरीके से पकड़ के हम जोड़ लेंगे। तो ये हमारा दूसरा कोन बन के तैयार हो गया। चलिए एक बार और दिखा देती हूँ। यहाँ पर इस तरीके से हमें पकड़ना है और हमें मोड़ लेना है। तो यहाँ पर आपको गर्म लग सकता है, इस बात का ध्यान रखें।
और ये मैं गैस के पास खड़े होकर कर रही थी तो ज़्यादा आँच लग रहा था, तो आप क्या करें, सेक के फटाफट आँच से हट जाए उसके बाद ही बनाए, नहीं तो हाथ में बहुत तेज़ गर्म लगेगा। तो ये परफेक्ट कोन बन के तैयार हो गए हैं। एक और बना के दिखा देती हूँ। इस तरीके से एक कोना पकड़ के दूसरे कोने से जोड़ देना है और कपड़े से इसे पकड़ के थोड़ी देर बस कुछ सेकंड के लिए रखिएगा, ये परफेक्ट शेप में हो जाएगा। तो ये हमारे कोन्स हो गए हैं तैयार। अब इसमें हम भरेंगे अपनी मनपसंद की चीज़ें। आप चाहें तो कोई मिक्सचर वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं, आलू की आलू की चाट बना के इसमें डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर मिक्स वेजिटेबल लिया है, और स्वीट कॉर्न, प्याज, खीरा और मैंने टमाटर ले लिया। अब इसमें हम चाट मसाला, काला नमक डालेंगे, थोड़ा सा नींबू डालेंगे और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। और ये चाट ना आप जब आपको खाना हो तभी बनाइएगा, नहीं तो पापड़ तुरंत सॉगी हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, फिर खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो जैसे शाम के टाइम कुछ चटपटा खाने का मन हो तो फटाफट पापड़ सेक के इस तरीके से कोन बना के आप खा सकते हैं, जो हेल्दी भी है, टेस्टी भी है, बच्चों को भी काफ़ी पसंद आएगा। आप चाहें तो इसमें गाठिया भी डाल सकते हैं, मिक्सचर भी डाल सकते हैं, आलू की स्टफिंग कर सकते हैं, पनीर की कर सकते हैं, या फिर मिक्स वेजिटेबल सौते करके भी इसमें भर सकते हैं। तो ये सिंपल सिंपल से टिप्स है, ट्रिक्स है जो आप लोग के साथ मैंने शेयर किया। आई होप कि आज के टिप्स आपको अच्छे लगे। प्लीज़ अच्छे लगे तो शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। मैं आपसे फिर मिलूंगी। बाय।